नमस्कार, उत्तर प्रदेश विधानसभा के शो में मैं हूं आपका उमा शंकर त्रिपाठी। आज न्यूज वाला के ऊपर आपका बड़ा रिजल्ट जो कल आपको सुनाया उसका बड़ा धन्यवाद करेंगे। आज न्यूज वाला का जो समस्त टीम है सबका धन्यवाद, और यूट्यूब चैनल वालों का सबसे बड़ा धन्यवाद जिन्होंने हमको ये एक प्लेटफॉर्म दिया जिसके ऊपर हम अपना दिल का बात सब रिजल्ट सुनाने के लिए तत्पर रहे। तो भाई Uttrakhand में एक बड़ा सवाल बन चुका है कि Uttrakhand में कौन बनेगा मुख्यमंत्री। BJP का बड़ा संसदीय से जो मीटिंग है वो आज होगा संसदीय बोर्ड का, सब बैठ करके इसके ऊपर विचार चर्चा करें। एक कुर्सी बैठने वाले अनेक बन गए। Uttrakhand में BJP को पूर्ण बहुमत के साथ सरकार बना लेगी, लेकिन ये कह सकते हैं बड़ा सवाल है जो कि इस कुर्सी के ऊपर बैठेगा कौन। तो बैठने की बात करेंगे, कौन बनेगा मुख्यमंत्री। इस सवाल के लिए Uttrakhand का मुख्यमंत्री का कुर्सी का जो दावेदारी का लिस्ट है वो बहुत लंबा लिस्ट इसको कहा जा सकता है। बहुत भयंकर लिस्ट बन गया है इसका, बड़ा लिस्ट इसको बोल सकते हैं। बड़ा लिस्ट बन गया है तो इस वजह से ही कह सकते हैं कि बड़ा परेशानी बन गया है कि उत्तर प्रदेश में किसको बनाएंगे। लेकिन ये कह सकते हैं जो BJP का पहले से फिलहाल जो पूर्व मुख्यमंत्री है उनके ऊपर विचार चल रहा है, विचार चर्चा चल रहा है। और इसके अलावा ये कह सकते हैं जो Nishank के जो अलावा भुवन चंद्र खंडूरी, भगत सिंह किशोरिया, Congress से आए हुए विजय बहुगुणा को भी वो चेहरे में शामिल किया जा सकता है जो मुख्यमंत्री रह चुके हैं। वैसे सतपाल महाराज जी पहले Congress में थे, लेकिन 2014 के लोकसभा में पहले ही BJP में आ चुके हैं। तो सतपाल महाराज जी का भी बड़ा एक यहाँ पर चेहरा बन करके सामने आ रहा है। तो सीएम का कुर्सी के दौड़ में Uttrakhand में कई नाम हैं। वोट तो मंत्री की कुर्सी के लिए ये कह सकते हैं कि सब लगाएंगे, कि सब चाहेंगे कि हमको कुर्सी मिले, हमको कुर्सी मिले, क्योंकि नेताओं की जो फौज Congress छोड़ BJP में आई है उसकी नजर भी कुर्सी के ऊपर है। तो पहले बोला कि जो Uttrakhand में Congress पार्टी छोड़ करके BJP में शामिल हुआ, सब नेता जीत गए, सबको बड़ा फायदा मिला वहां। तो अब सब वो कुर्सी के ऊपर नजर चपका करके बैठे, जमा करके हमको मिले कुर्सी, हमको मिलाई कुर्सी। तो राज्य का कुल 70 सीट के ऊपर 69 का नतीजा आ चुका और यहाँ BJP 56 सीट के ऊपर जीत हासिल कर चुका।
70 में से 69 सीट, उसमें 56 सीट हासिल किया। वहीं Congress को 11 से ये कह सकते 11 सीट के साथ ही संतोष करना पड़ा। 2 सीट का चुनाव लड़ने वाले मुख्यमंत्री हरीश रावत दोनों जगह से हार गए। तो भाई बड़ा मुश्किल हो गया Congress पार्टी को, यहाँ 11 सीट के ऊपर सिमट कर रह गए और मुख्यमंत्री हरीश रावत जो प्रदेश के मुख्यमंत्री वो भी वहां से हार गए। तो ये कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं अब BJP वालों का पकड़ धीरे धीरे मजबूत होता चला जा रहा है। बड़ा फायदा यहाँ BJP वालों को। अब ये कह सकते हैं कि कौन इस कुर्सी और बैठेगा, ये आज शाम तक फाइनल हो जाएगा। तो कौन बनेगा मुख्यमंत्री Uttrakhand का, ये आपको उमा शंकर त्रिपाठी अवश्य बताएंगे। कहीं मत जाइएगा, देखते रहिए AAJ NEWS वाला। तो भाई सबको बोलेंगे नमस्कार।